उड़ान हिंदी पाठमाला पाठ नौ का अभ्यास आज करेंगे। ओपन your book इस पाठ में आप सबसे पहले प्रश्न अभ्यास में शब्दार्थ करेंगे। सुहाना मीन्स सुहावना, पनघट पानी भरने का घाट, निद्रा नींद, लोहित लाल, गागर घड़ा, अक्षन पल। पाठ की समझ, ये वाला जो भाग होता है ये आपका प्रश्न हिंदी ए में आते हैं, है ना। इसको आज करेंगे। इन प्रश्नों के उत्तर लिखो। लोग पनघट पर क्यों जाते हैं? उत्तर है, लोग पनघट पर गागर में पानी भरने जाते हैं। चिड़िया कहाँ गाती हैं? चिड़िया पेड़ों पर गाती हैं। सूर्य की लाल किरणें कब दिखाई देती हैं? सुबह सवेरे सूर्य की लाल किरणें दिखाई देती हैं, है ना। जब सूर्य उदय हो जाता है तब हमें सूर्य की लाल किरणें दिखाई देती हैं। आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि सूर्य उदय होने पर सूर्य की लाल किरणें दिखाई देती हैं। कविता में लोगों को क्या करने के लिए कहा गया है? कविता में लोगों को सुबह सवेरे उठने को कहा गया है। किसने अपने अपने घर छोड़ दिए हैं? गायें, भैंसों, मुर्गों व घोड़े ने, घोड़ों ने, घोड़े की जगह घोड़ों कर लीजिएगा, यहाँ ओ, ओ की मात्रा लगाइएगा। घोड़ों ने ने अपने अपने घर, अच्छा सॉरी, गायें, भैंस, भैंसों, मुर्गे व घोड़े अपने अपने घर छोड़कर बाहर आ गए हैं। गायें, भैंसें, मुर्गे व घोड़े अपने अपने घर छोड़कर बाहर आ गए हैं। कविता की पंक्तियाँ पूरी करो। इन पंक्तियों में आपको क्या करना है? इनमें आपको कविता के अंश पूरे लिखने हैं, ये आपको स्वयं करना है। पीछे कविता लिखी हुई है, एक्शन है, यह कुछ करने का, डैश डैश भरने का, है ना। तो ये वाले आपने अपने आप से करने हैं। रंग भरने का, रंग नया कुछ भरने का, आओ सारे आओ सारे, है ना। डैश स्वागत करने, लोहित किरणों का स्वागत करने, पनघट पर गागर को भरने, जागो सारे जागो सारे। ये कविता में से देख कर लिखना है और ख़ास ध्यान रखना है कि स्पेलिंग की मिस्टेक बिल्कुल ना हो। आप बहुत ध्यान से लिखेंगे, मुझे पता है आप अच्छे बच्चे हो। और इसके बाद है अगला अभ्यास है आपका भाषा की समझ। इसमें आपको ये वाला भाग जो है आपका हिंदी बी में आता है। इसमें पहला प्रश्न है बहुवचन बनाओ, तितली तितलियाँ, चिड़िया चिड़ियाँ। अब देखिए ये चिड़िया और चिड़िया में कितना अंतर है, कुछ भी अंतर नहीं है। तितली में ई की मात्रा है, बड़ी ई की मात्रा है, लेकिन तितलियाँ में ल को छोटी की मात्रा हो गई, चंद्र बिंदु हो गया। चिड़िया में सेम लिखना लेकिन चंद्र बिंदु आ गया। चिड़िया मतलब एक चिड़िया, चिड़िया मीन्स बहुत सारी चिड़िया, तितली मीन्स एक तितली और तितलियाँ मीन्स बहुत सारी तितलियाँ।
अब देखिए नीचे है लड़की लड़की, लड़कियाँ, तो इसमें भी ई की मात्रा थी, बड़ी की मात्रा थी और छोटी की मात्रा बन जाएगी और चंद्र बिंदु लग जाएगा या के ऊपर। तो इसमें आपको क्या ध्यान देना है, एक नियम देखिए, जहाँ पर जिन शब्दों को बड़ी की मात्रा लगती है उनमें अधिकतर में हम बहुवचन बनाते समय छोटी की मात्रा लगाते हैं और साथ में य, आ और चंद्र बिंदु लगाते हैं। ये नियम ध्यान रखिएगा। गाय, गा, गायें एक गाय होती है और गायें यानी बहुत सारी गायें, य, ए और बिंदु। भैंस, भैंसें, अब इसमें दोनों जगह बिंदी आई है, इस चीज़ का ध्यान रखें, भैं पर भी और से पर भी, भैंसे। मुर्गा, मुर्गे। तो ये तो आपका हुआ भाषा समझ का बहुवचन। और प्रश्न नंबर दो है, इन वाक्यों में से संज्ञा और क्रिया शब्दों को छांट कर लिखना है। संज्ञा तो आपको पता है क्या होती है, जिस वो शब्द जिनसे हमें किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम का बोध होता है या किसी वस्तु की जाति का बोध होता है। और क्रिया क्या होती है, जिस शब्द से हमें किसी कार्य के करने का बोध होता है, कार्य करने का। तो हम देखो पेड़ों पर चिड़ियाँ गाती हैं, यानी पेड़ क्या है, किसी वस्तु का नाम है, चिड़ियाँ भी किसी वस्तु का यानी प्राणी का नाम है। तो ये संज्ञा में आ गई पेड़ और चिड़ियाँ। गाती है आएगा क्रिया में, गाना एक कुछ करना है, करने को हम क्रिया कहते हैं, तो इसमें गाती जो है क्रिया है। दूसरे में है तितलियां हंसती हैं, इस वाक्य में तितलियां संज्ञा है और हंसती जो है वो क्रिया है। तीसरा वाक्य है ग बाग में फूल हैं, इस वाक्य में बाग और फूल दोनों ही शब्द जो हैं संज्ञा शब्द हैं और हैं जो है वो क्रिया शब्द है। है क्यों है? क्योंकि किसी चीज़ का होना या करना क्रिया कहलाता है। यहाँ बाग में फूल हैं तो ये होना है। नवीन पढ़ रहा है, नवीन इस वाक्य में संज्ञा है और पढ़ना क्रिया है, राइट। अब घर चले, घर संज्ञा है और चले क्रिया है। इसके बाद तीसरा प्रश्न, समान अर्थ वाले शब्दों को मिलाएं। समान अर्थ यानी एक ही शब्द, दो शब्दों का एक ही अर्थ होना, समान अर्थ। जैसे कि पहले शब्द में घर है और गृही से मिलाया गया, यानी घर का मतलब भी घर होता है, गृही का मतलब भी घर होता है, दोनों को हम घर के लिए प्रयोग में लाते हैं। गाय को गौ कहते हैं, गागर को घड़ा, निद्रा को नींद। जिस तरह से आपके शब्दार्थ होते हैं बिल्कुल वैसे ही हैं। लोहित लाल, घोड़ा अश्व, अक्षन पल, सुहाना सुहावना। ठीक है, तो ये आपने आज कर लिया है। अब हम इसके नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। नेक्स्ट पेज पर क्या है, आपको कुछ आ, दोहे दिए हैं, पढ़ो अर्थ समझो। काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होएगी बहुरी करेगा कब। इस दोहे में बताया गया है कि जो काम आपने कल पर छोड़ा है उसे कल पर नहीं छोड़ो, आज ही कर लो। और जिसे आप सोच रहे हो आज करेंगे उसे अभी कर लो, क्योंकि समय का कोई भरोसा नहीं है, कब प्रलय आ जाए, कब मुसीबत आ जाए, कब जीवन में कुछ ऐसी आपत विपत्ति आ जाए कि हमें समय ना मिले, और फिर अगर वो विपत्ति आ गई तो फिर कब करोगे, यानी हमें करने का समय ही नहीं मिलेगा। विद्या धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। इस दोहे में कहा गया है कि विद्या ही सबसे महत्वपूर्ण धन होता है। आप बताओ ये धन कहाँ से मिलेगा? कहो जो पावे कौन, ये बताओ कहाँ से मिल सकता है? ये बिना परिश्रम के नहीं मिल सकता है। जो परिश्रम करता है उसे ही विद्या विद्या रूपी धन प्राप्त होता है। धन का मतलब हम विद्या पढ़ते हैं और हमारी बुद्धि का विकास होता है और हम बुद्धि का प्रयोग करके इस जीवन में अनेक प्रकार के साधन जो है वो कमा लेते हैं। बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। जिस तरह से आप हाथ हाथ से हिलाने वाला पंखा आपका होता है, अगर आप उसे हिलाएंगे नहीं तो उसे पौन नहीं मिलती, मीन्स हवा नहीं मिलती है। ठीक उसी तरह से यदि आप परिश्रम नहीं करोगे तो आपको विद्या रूपी धन प्राप्त नहीं होगा। ये दोहा आप बच्चों के लिए वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसे याद रखें और सबको सुनाएं। बड़े बड़ाई ना करे, बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल। अरे इस, इस, इस दोहे में कहा गया है कि रहीम जी ने बताया है कि कभी भी आपको घमंड से भरे हुए बोल नहीं बोलने चाहिए, अपने आप में अभिमान नहीं करना चाहिए। यदि आप बड़े हैं तो आप बिना बोले ही आपका बड़प्पन दिख जाएगा, और अगर आप बड़े नहीं हैं तो आप चाहे कितने ही घमंड से भरे हुए, अभिमान से भरे हुए वचन बोल लो, तब आप बड़े नहीं लगोगे, क्योंकि लोगों को पता लग जाएगा कि बड़ा बोलने वाला बड़ा नहीं होता। जैसे कि हीरा जो है वो लाखों का होता है, लेकिन क्या हीरा कभी बोलकर कहता है कि मैं लाख टके का हूँ? नहीं कहता ना, वो तो अपनी चमक से ही बता देता है कि वो कितना कीमती है। इसी तरह से प्रत्येक व्यक्ति को सादगी से और शालीनता से रहना चाहिए, अभिमान नहीं करना चाहिए। करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, रसरिया जात के सिल पर पड़त निशान। प्यारे बच्चों, आज तो बहुत ही सुंदर सुंदर दोहे हैं, बहुत लंबे समय के बाद ये दोहे पढ़ने को मुझे मिले हैं। इस दोहे में भी आपके लिए एक शिक्षा छुपी है। इसमें कहा है कि जो बार बार अभ्यास करता है उससे जड़मति यानी मूर्ख आदमी भी समझदार सुजान हो जाता है, बुद्धिमान हो जाता है। जिस प्रकार की जब कुएं की सिल पर बार बार जब रस्सी डालते हैं घड़े से लटका के, तो उस सिल पर भी निशान पड़ जाते हैं, जबकि रस्सी बहुत कोमल होती है। यानी कि बार बार कोई कार्य करने से निशान पड़ जाते हैं, यानी वो चीज़ हम सीख लेते हैं। यदि आप बच्चे अपनी पढ़ाई का बार बार अभ्यास करेंगे तो आपको सज्जन होने से कोई भी नहीं रोक सकता। बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। प्यारे बच्चों, बड़ा होने से कुछ नहीं होता, यानी शारीरिक से कुछ लोग देखे हैं हमने जीवन में कि शरीर से बड़े होते हैं तो वो अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं कि हम ही सबसे बड़े हैं, लेकिन शरीर से बड़ा होने से नहीं, बुद्धि से भी बड़ा होना चाहिए इंसान को, तभी वो बड़ा माना जाता है। कहते हैं कि जो पेड़, खजूर का पेड़ है, वो बहुत ही बड़ा होता है, बहुत ऊंचा होता है, लेकिन उस खजूर के पेड़ का बताओ क्या फ़ायदा है? बड़ा है तो क्या हुआ, कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ना तो उसके, उसका इतना घनेरी छाया होती है, उसके नीचे अगर कोई राही थक थका का थक कर बैठ भी जाए तो उसके नीचे बैठने से उसे शांति नहीं मिलती, क्योंकि वो छाया ही नहीं देता। और उसमें जो खजूर का फल है वो भी इतनी दूर लगता है कि उसे तोड़ने में भी कठिनाई आती है। तो हमें खजूर के पेड़ की तरह सिर्फ शरीर से बड़ा नहीं होना है, बल्कि गुणों में भी बड़ा होना चाहिए, है ना। आगे है सोच समझ कर सवेरा होने पर, सवेरा होने पर क्या होता है, कोई चार बातें लिखो। पशु पक्षी और लोग जाग जाते हैं। बिल्कुल आपने इस कविता में कितनी सारी चीज़ें पढ़ी हैं। ठंड चिड़िया अन्य पंछी, चिड़िया व अन्य पंछी चहचहाते हैं, बच्चे और बड़े सैर को जाते हैं, ठंडी ठंडी हवा चल रही होती है जब हम सुबह उठते हैं। और जो बच्चे आठ आठ नौ नौ बजे उठते हैं बेटा, उनको तो पता ही नहीं कि ठंडी हवा क्या होती है, क्योंकि वो तो जब बिस्तर से निकलते हैं तो सूर्य मामा, सूर्य चाचू बाहर आ चुके होते हैं और अपनी गर्मी फैला चुके होते हैं। तो प्यारे बच्चों, अगर ठंडी ठंडी मौसम का आनंद लेना है तो सुबह जल्दी उठें, और सुबह जब आप उठेंगे तो घास पर ओस की बूंदें होती हैं, और स्त्रियां पहले गागर में पानी लेने चली जाती थी, अभी भी स्त्रियां जो हैं अपना चूल्हे चौके का काम करती हैं, अपने गायें भैंस पशुओं को देखती देखभाल करती हैं, है ना। और इसके बाद है हमारा एक और आपकी बात। आपकी बात में आपका, आपको अपनी बात अपने आप बतानी है, इसमें मुझे तो कुछ नहीं करना, पर फिर भी मैंने एक दो बात आपको बता दी है, लेकिन ये तो आपको पता ही है कि इस पक्षी की आवाज़ से पता चलता है कि अब सवेरा होने वाला है।
मुर्गे की। तुम्हारे घर में सबसे पहले कौन उठता है? अब मैं तो मम्मी हूँ, मैं और मेरे हस्बैंड दोनों उठ जाते हैं, मम्मी पापा उठते हैं। आपके घर में कौन उठता है? आप जल्दी उठते हैं तो आप लिखेंगे कि आप मैं उठता हूँ। मम्मी उठती हैं तो मम्मी का नाम लिख, मम्मी को लिखेंगे, मम्मी उठती हैं। अगर बहन उठती है तो आप लिखेंगे मेरी बहन उठती है, और भाई उठता है तो आप लिखोगे मेरा भाई पहले उठता है। अगर सारे उठ जाते हैं तो आप लिखोगे मम्मी पापा मैं और भाई बहन सब उठ जाते हैं, ऐसे लिखोगे। तुम सुबह कितने बजे उठते हो? ये तो देखो अब आपको अपनी मर्ज़ी से लिखना है कि आप कितने बजे उठते हो। भाई सच सच लिखना जितने भी बजे उठते हो। अगर आठ बजे उठते हो तो आठ बजे लिखो, पाँच बजे उठते हो तो पाँच बजे लिखो। क्या तुम सुबह टहलने जाते हो? ये भी तुम खुद बताओगे कि टहलने जाते हो तो हाँ जी लिखोगे, नहीं टहलने जाते हो तो नहीं जी लिखोगे। तुम्हारे घर में सुबह कैसा दृश्य होता है? भाई जब तुम सुबह उठते हो तो तुम्हारे घर में क्या हो रहा होता है, मम्मी क्या कर रही होती हैं, पापा क्या कर रहे होते हैं, ये लिखना है। भाई क्या कर रहा होता है और आप क्या कर रहे होते हैं, ये सारी बातें लिखनी हैं आपको। और ये तुम्हारी कलम से एक बहुत ही अच्छा अवसर मिला आपको, कविता पूरी करो। जागो जागो हुआ सवेरा, अब तो दूर हुआ अंधेरा। अब इस कविता में आप, आपको एक नई कविता लिखनी है। देखो कितनी, एक दो तीन चार पाँच छः लाइनें लिखनी है बस। तो आप जो इस कविता में आपने जो पढ़ी है ना जागो कविता, इसमें से कुछ लाइनें लेकर अपनी मर्ज़ी से उनको बदल कर नई भाषा मतलब नए शब्दों में चेंज करके आप लिख सकते हैं और इस तरह से आपकी कविता लिखी जाएगी और आप कवि बन जाएँगे, है ना। चाहे वो कैसी भी लिखी जाए, ये मत सोचना कि अरे हमारी कविता तो अच्छी नहीं लगेगी मैम को। मुझे तो सबकी कविता अच्छी लगती है, क्योंकि जब मैं छोटी थी मैं भी ऐसी ही कविता बनाती थी, कुछ भी लिख देती थी, बड़े हंसते भी थे। तो क्या हुआ, हाँ देखो मैं आपको कितने अच्छे से पढ़ा रही हूँ, है ना। जब हम बचपन में सीख लेते हैं तो हमें वो फ़ायदा देता है। Okay, have a nice day, love you.